ये बच्चा कौन है? अंजी, बेटा कौन? आंटी, मेरे मम्मी पापा नहीं मिल रहे, प्लीज आप मेरी मदद कर दो मम्मी पापा नहीं मिल रहे? कौन है आपके मम्मी पापा? और आप यहाँ पे अकेले कैसे आए? मैं गुम गया हूँ मेरी को मदद ने कर रहा प्लीज आप दर्वाइजा खोल दो बिटा, आप कहां रहते हो? आपको याद है आपका घर का है? मुझे नहीं पता है, मेरा घर का है आंटी मुझे बहुत भूद भी लग ज़ए और डर भी लग रहा है मैं आपकी कैसे help कर सकती हूँ मैं एककाम करती हूँ, पुलीस को फोन कर देती हूँ वो आपकी मम्यवापा को जूनने में आपकी help कर देंगे आच्छी मुझे पुलीस से भी डर लग लग आ है लेकिन पुलिस से डरने की क्या जरूरत है? वो तो हमारी हल्प करने के लिए होती है न? वो आपके मम्य पपय उपको डूनने में आपके जरूर हल्प कर देगी, ठीक है? प्लीज आप दरवाजा खोल दो, फिर आप पुलिस अंगल को फोन कर देना अच्छा ठीक है एक मिनट हमारा में गेट तो बहुत उच्छा है और इतना चोटा पच्चा वो गेट नहीं कोल सकता मैं एक पर CCTV क्यामरा में चेक पर लेती हूँ ओ शेट इस पच्चे के साथ यह आदमी कौन है हेलो पूली स्टेशन सब मैं लाजपतनगर से बोल रही हूँ मेरी घंग के बाहर एक बच्चा खड़ा है वो कह रहा है उसके मुमी पापक हो गया मैंने CCTV में देखा है कि एक आदमी भी उसके साथ खड़ा है जी, पाइच साथ, थैंक यू बेटा, आपके साथ जो आदमी खड़ा है ना उसको बोलो, वो मुझे दिखाई दे रहा है और उसकी शकल भी CCTV कैमरा में रिकॉर्ड हो गई है मैंने पुलिस को फोन कर दिया है, वो आती होगी और उसके भी मुमी पापा को अब ढूंग लेगी ठीक है? तो डूंट वरी आज को इस कैमर्स बच्चों के दूबी स्कैम करने रहते हैं और कुछ लोग बच्चों को देखकर उनकी हेल्प करने के लिए आगे बढ़ते हैं और यूनों हेल्पिंग सम्वान, स्पेशली चिल्रें इस गुड़ टीर पट साथ ही हमारा कौशिस रहना भी बहुत ज़रूरी है और अगर आप कभी ऐसी सिचुएशन में आए तो प्लीज सबसे पहले पुलिस को फोन करें और खुद अक्शन ना लें यूनों थीज स्कैमर्स स्पेशिपिकली टागेट इपलो लेवलों और जो लोग अगेले रहते स्पेश्टी उनको तो अपने घर के बाद CCTV कामरा लगा लेना चाहिए ताकि उनको पता हो कि घर के बाद कौन आ रहा है और आज कल के CCTV कामरा का लाइस कुटे जा आपने फोन पे देख सकते हैं तो उसके लिए आपको एक सेपरेट डेएस लिए ही झोई रोगी है तो प्लीज, PLEASE, PLEASE be aware of these GANS बिकोज सेफी इस आफाट है अधसेः उनको थो लिए फोल्यक्र के बाद कुछ वीचा सेब़ेकना सेदेशिण कावीज है